हेमा मालिनी बॉलिवड की बेहत खुपसूरत अभिनेत्रियों में से एक है हेमा मालिनी की खुपसूरती आज भी किसी से कम नहीं है हेमा मालिनी ने बॉलिवड में कई हिट फिल्में दिये हैं अपनी फिल्मी केरियर में अपार सफलता के बाद ड्रीम गर्ल इन दिनों राजनीती में धूम मचा रही है दरसल लोकसबाचुनाओ 2014 में हेमा मालिनी मतुरा सीट से जीत तरज कर सांसद बनी थी और 2019 में एक बार फिर से जीतने में काम्याब रही बॉल्यूट के बादसा और सांसद सनी देवल को तो आप सब जानते ही है सनी बॉल्यूट के धाकर अविनेताओं में से एक है लेकिन उनकी पतनी को बहुत कम लोग जानते है बता दे कि सनी देवल की पतनी का नाम पूजा देवल है और उनकी खुबसूरती किसी बॉल्यूट अविनेत्री से कम नहीं है दरसल पूजा देवल लाइम लाइट से दूर रहना पसंद करती है तो वहीं बॉबी देवल भी बॉल्यूट के जाने माने अक्टर है और उन्होंने भी बॉल्यूट में एक से बढ़ कर एक फिल्म में दिये है फिल्म रेस थिरी से बॉबी देवल फिर से बॉल्यूट में लाइम लाइट में है आपको बता दें कि बॉबी देवल की खुबसूरत पतनी का नाम तान्या देवल है बॉबी देवल और तान्या देवल की शादी 1996 में हुई थी तान्या देवल भी बेहत खुब सूरत है तान्या देवल भी लाइट कैमरा एक्षन से दूर रहती है वैसे सनी देवल के राजनीती में आने से आप खुस है आ नहीं हमें कमेंट करके जरूर बताईए दिरो रिपोर्ट ओमेच न्यूज